Unacademy. Let's crack it.
चलिए अब हम पढ़ने वाले हैं मध्य प्रदेश में विद्युत, अर्थात हम बोलेंगे मध्य प्रदेश के ऊर्जा संसाधन। तो एनर्जी रिसोर्सेज जो होते हैं या विद्युत, इसके बारे में हम विस्तार से यहाँ पे देखेंगे। साथ में इसके जो है कुछ क्विज या जो एमसीक्यूज होते हैं उनको हम अटेम्प्ट करेंगे। इस प्रकार हमारा जो है विद्युत से रिलेटेड यानी कि ऊर्जा संसाधन से रिलेटेड मध्य प्रदेश में सारी चीज़ें यहाँ पे कवर हो जाएगी। तो यहाँ पे अगर बात करें हम विद्युत की, तो किसी भी देश या जो प्रदेश होता है उसकी उन्नति और ऊर्जा संसाधन या जो आधार होता है उसका तत्व होता है। ऊर्जा संसाधन जीवन स्तर के सुधार और तकनीकी विकास में अपनी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। मध्य प्रदेश की अगर बात करें तो मध्य प्रदेश जो है ऊर्जा संसाधनों की दृष्टि से संपन्न राज्य माना जाता है, लेकिन उनके दोहन के मामले में काफ़ी पिछड़ा हुआ है। देखिए यहाँ पे उपलब्ध तो है काफ़ी मात्रा में ऊर्जा संसाधन, परंतु उनका दोहन जो है उनका उपयोग करने में मध्य प्रदेश पिछड़ा हुआ है। और मध्य प्रदेश विद्युत मंडल इस प्रदेश जो इस प्रदेश का सबसे बड़ा उपक्रम माना जाता है, जिसका मुख्यालय आपको भोपाल में देखने को मिलेगा, मध्य प्रदेश की राजधानी। और खनिज तेल, कोयला, जो अणु से रिलेटेड जो खनिज है, प्राकृतिक गैस है एवं जो जल विद्युत है ऊर्जा, उसके पारंपरिक स्रोत है। जबकि सौर ऊर्जा, बायोगैस, पवन ऊर्जा, ज्वारीय ऊर्जा, कचरे से उत्पन्न ऊर्जा, भूतापीय ऊर्जा आदि ये सभी गैर पारंपरिक ऊर्जा के स्रोत माने जाते हैं। ऊर्जा का बड़ा भाग जो है परंपरागत ऊर्जा स्रोतों से ही प्राप्त होता है, किंतु यहाँ यह जो है ऐसा स्रोत है जिसके भंडार सीमित है तथा भविष्य में समाप्ति भी हो सकते हैं। तो हम यहाँ बात कर लेते हैं ऊर्जा से रिलेटेड बहुत सारी चीज़ हमको देखने मिलती है। जैसे अगर बात करें ऊर्जा की, तो ऊर्जा के अंतर्गत क्या क्या चीज़ें आपको देखने मिलती है। देखिए कोयला से भी हमको जो है विद्युत बनाई जा सकती है, कोयला से भी ऊर्जा यहाँ बनाई जा सकती है। और कोयला से रिलेटेड ताप विद्युत गृह भी हम यहाँ पे देखेंगे, ठीक है। तो कोयला की यहाँ बात करें तो कोयला जो है एक प्रकार का खनिज के अंतर्गत आता है, जिसके बारे में हम पहले पढ़ चुके हैं। और कोयला उत्पादन की दृष्टि से मध्य प्रदेश का देश में प्रमुख स्थान माना जाता है, जिसके कारण यहाँ अनेक ताप विद्युत केंद्र जो है स्थापित किए गए हैं। मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा कोयला क्षेत्र आपको पता होगा सोहागपुर, जो कि हमने पढ़े हैं शहडोल के अंतर्गत। और इन क्षेत्रों में उच्च कोटि का कोयला पाया जाता है। छत्तीसगढ़ राज्य के अलग हो जाने के बाद मध्य प्रदेश के लिए ऊर्जा संसाधन अधिक चिंता का विषय बन गया है, क्योंकि बहुत सारे जो खनिज संसाधन थे वो छत्तीसगढ़ में, छत्तीसगढ़ के साथ अलग हो गए हैं, ठीक है। जिनमें हम देखें तो कोयला क्षेत्र प्रमुख थे, जबकि विभाजित मध्य प्रदेश में उमरिया, सिंगरौली तथा सतपुड़ा प्रदेश के कुछ क्षेत्रों से कोयला उत्खनन किया जा रहा है। और अब बात करें ताप विद्युत गृह की, तो ताप विद्युत गृह आपको विभिन्न प्रकार के देखने को मिलते हैं। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ देखिए कोयले से पैदा की जाने वाली ऊर्जा को हम ताप विद्युत गृह कहते हैं, ताप विद्युत कहते हैं। और प्रदेश में लगभग दो तिहाई विद्युत जो है ताप विद्युत गृह से ही उत्पन्न की जाती है। जैसे अगर बात करें यहाँ पे अमरकंटक ताप विद्युत गृह है चचाई अनूपपुर के अंतर्गत, ये है 450, इसकी क्षमता जो है 450 मेगावाट है। और सोहागपुर कोयला क्षेत्र में स्थित कोयले की आपूर्ति अमलाई एवं चचाई खानों से तथा जल आपूर्ति सोन नदी से इसकी की जाती है। तो ये भी क्वेश्चन कभी कभी यहाँ पे बन जाते हैं। दूसरा जो है आपको देखने मिलेगा सतपुड़ा ताप विद्युत गृह जो कि सरणी बैतूल में है और 1330 इसकी जो है क्षमता है मेगावाट। पाथरखेड़ा कोयला क्षेत्र में स्थित है। जलापूर्ति तवा नदी पर जो बांध है उसको बनाकर की जाती है। फिर है संजय गांधी ताप विद्युत गृह जो कि बिरसिंहपुर उमरिया के अंतर्गत है और इसकी क्षमता 1340 मेगावाट है। जोहिला नदी बांध द्वारा जल आपूर्ति इसकी की जाती है। फिर विंध्याचल बृहद ताप विद्युत परियोजना जो कि सिंगरौली में है, इसकी जो क्षमता है सड़तीस सौ साठ मेगावाट है। सिंगरौली कोयला क्षेत्र में स्थित है और सोवियत संघ यानी कि जो रूस जो है यूनाइटेड एक प्रकार से अगर देखें यूएसएसआर यानी कि वर्तमान जो रूस है, सोवियत संघ की सहायता से निर्माणाधीन है और प्रदेश का सर्वाधिक बड़ा जो है संयंत्र इसको माना जाता है। फिर हम देखें तो बीना ताप विद्युत गृह जो कि सागर में है, ये 500 मेगावाट इसकी क्षमता है और विद्युत जो विंध्य प्रदेश कोयला क्षेत्र में है, नेबन यहाँ विंध्य प्रदेश कोयला क्षेत्र में है। और दूसरा जो है नेक्स्ट अगर देखें चांदनी ताप विद्युत गृह जिसकी क्षमता, इसकी क्षमता है 17 मेगावाट और नेपानगर के अखबारी कागज़ के कारखाने को जो है विद्युत आपूर्ति करता है और ये नेपानगर बुरहानपुर में है। तो आप यहाँ पे देख भी सकते हैं मध्य प्रदेश के अंतर्गत हम देखें तो ये हमको देखने मिलता है। फिर उसके बाद देखिए आपको यहाँ कुछ और इम्पोर्टेंट देखने को मिलते हैं, यानी कि हमने देखिए अमरकंटक ताप विद्युत गृह के बारे में देखें, सतपुड़ा ताप विद्युत गृह, उसके बाद विंध्याचल है, ठीक है, चांदनी ताप विद्युत गृह है। एक और है हमको देखने को मिलता है जबलपुर जो है ताप विद्युत केंद्र देखने को मिलता है, जिसका संचालन मध्य प्रदेश विद्युत मंडल द्वारा किया जाता है। इसके अलावा हमने जो है सिंगाजी ताप विद्युत गृह जो परियोजना है उसके बारे में अगर देखें तो ये जो है प्रधानमंत्री द्वारा 2015 में खंडवा जिले में सिंगाजी ताप विद्युत परियोजना को 600-600 मेगावाट की दो इकाइयों का उद्घाटन यहाँ पे किया गया था। ठीक है, इसके साथ ही हम देखें यहाँ पे आपको कुछ और इंपॉर्टेंट चीज़ देखने को मिलती है, जिसके अंतर्गत हम देखें अल्ट्रा मेगा पावर प्रोजेक्ट में मध्य प्रदेश का आवंटन। तो यहाँ देखिए आपको टोटल छः दिए, जैसे कि शासन अल्ट्रा मेगा पावर प्रोजेक्ट है जिसमें छः सौ छः छः सौ साठ मेगावाट के छः यहाँ पे देखने को मिलते हैं टोटल क्षमता। और ये देखिए आवंटन जो है मध्य प्रदेश को प्राप्त आवंटन चौदह सौ पचासी है। फिर Tilaiya ultra mega power project है, इसमें भी इस प्रकार से आप क्षमता देख सकते हैं। फिर उड़ीसा अल्ट्रा पावर प्रोजेक्ट है, छत्तीसगढ़ अल्ट्रा पावर प्रोजेक्ट है, आंध्र प्रदेश द्वितीय अल्ट्रा मेगा पावर प्रोजेक्ट है, जो Maharashtra ultra mega power project. ये टोटल कुल मिलाकर अगर देखें तो इनकी जो क्षमता है तेईस हज़ार नौ सौ बीस है। और यहाँ जो मध्य प्रदेश को प्राप्त आवंटन की अगर बात करें तो ये आपको टोटल यहाँ पे दिखेगा।
Unacademy आपके लेकर आया है बहुत ही आकर्षक Free Plan जो कि MPPSC और व्यापम के एग्जाम से संबंधित है। यदि आप Free Plan लेना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे मिलेगा 500 ज़्यादा Free Live classes every week और डाउट क्लियरिंग सेशन भी आपको दिया जा रहा है। वीकली Free Mock Tests यहाँ पे चल रहे हैं, Free Live Quiz यहाँ पे चलती है, बीस हज़ार से ज़्यादा क्वेश्चन यहाँ पे हर सब्जेक्ट को मिलाकर होता है। Daily T twenty free live quiz यहाँ पे चलती है, बीस क्वेश्चन होते हैं, बीस मिनट में आपको इसका आंसर देने होते हैं और आठ पी एम पे ये सीरीज चलती है और साढ़े आठ बजे इसका एनालिसिस कराया जाता है टॉप एजुकेटर्स के द्वारा। इसका फायदा लेने के लिए आपको क्या करना है, इसका फायदा लेने के लिए आपको डाउनलोड करना है सिंपली Unacademy का लर्निंग ऐप। यहाँ पे MPPSC से संबंधित कोर्स यूज़ कीजिए, MPPSC आप आपका गोल सेलेक्ट कीजिए और यहाँ पे SARKAR10 आपको प्रोमो कोड यूज़ करना है इस प्लान को अनलॉक करने के लिए। याद रहे SARKAR10 प्रोमो कोड यूज़ करने के बाद ही आप Free Plan को अनलॉक कर सकते हैं। और यदि आप प्लस बैचेस के साथ जाना चाहते हैं अपनी ऑलराउंड प्रिपरेशन के लिए तो यहाँ पे विभिन्न प्रकार के बैचेस चल रहे हैं। प्रीलिम्स के यहाँ पे अल्टीमेट सिक्सटी डेज का क्रैश कोर्स यहाँ पे चल रहा है, संपूर्ण ज्ञान जो कि यदि आप रिवीजन कर रहे हैं तो इसके लिए आप, आपके लिए आवश्यक है। और यदि आप आ, संकल्प MPPSC 2020 में जुड़ रहे हैं तो इसके लिए आपको डाउट क्लियरिंग सेशन यहाँ पे एक्स्ट्रा मिलेंगे और वीकली बारह सेशन यहाँ पे सब्जेक्ट वाइज लग रहे हैं यदि आप ऑलरेडी रिवीजन कर रहे हैं तो। मेगा बैच स्टार्टिंग सून है यहाँ पे और MPPSC की तैयारी आप शुरू से करना चाहते हैं तो दस महीने का फाउंडेशन बैच यहाँ पर शुरू हो रहा है। यहाँ पर टेस्ट सीरीज वगैरह भी चलेगी। स्वप्न पूर्ति बैच उन लोगों के लिए है जो यहाँ पे दो हज़ार उन्नीस का प्रीलिम्स क्वालिफाई किए हैं और अपने सपनों को साकार करके MPPSC की जो मुख्य परीक्षा है उसमें उत्तीर्ण होना चाहते हैं। इसमें साथ ही साथ आपको उत्तर लेखन का अभ्यास कराया जाएगा। टॉप एजुकेटर्स के द्वारा आप इन, इन टॉप एजुकेटर द्वारा आप यहाँ पढ़ सकते हैं, आप देख सकते हैं। और इस सब्सक्रिप्शन को प्राप्त करने के लिए आपको Unacademy के लर्निंग ऐप में जाकर MPPSC ऑप्शन संबंधित गोल में प्लस कोर्स में जाना है और यहाँ पे गेट सब्सक्रिप्शन ऑप्शन में क्लिक करके आपको इस प्रकार की विंडो यहाँ पे दिखेगी और आप यहाँ पे अपने अनुसार यहाँ पे जो प्लान है वो ले सकते हैं। और याद रहे SARKAR10 प्रोमो कोड यूज़ करने के पर आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। और देर किस बात की, download Unacademy app now to let's crack MP and Vyapam exams.
फिर हम देख लेते हैं कुछ जल विद्युत केंद्र की अगर बात करें, जल विद्युत केंद्र जल, मतलब हम बात करें यहाँ पर तो जिन स्थानों पर पानी ऊंचाई से नीचे गिरता है तो उसको हम क्या बोलेंगे, जल विद्युत केंद्र। मतलब वहाँ पर जल विद्युत केंद्र की स्थापना की जाती है। जैसे ऊपर झरने से कोई पानी गिर रहा है बहुत और वहाँ पर टरबाइन लगाकर एक प्रकार से यहाँ विद्युत केंद्र बनाया जाता है, तो जल विद्युत केंद्र इसको बोला जाता है। और मध्य प्रदेश के कुछ महत्वपूर्ण अगर देखें तो यहाँ पर गांधी सागर देखने को मिलेगा, ठीक है, राणा प्रताप सागर देखने को मिलेगा, जवाहर सागर, रानी अवंतीबाई, मणिखेड़ा, पेंच, टोंस, ओमकारेश्वर, बाण सागर है, राजघाट है और इंदिरा सागर है। तो जैसे सबसे पहले बात करें गांधी सागर की, तो गांधी सागर को जो है यहाँ पे उन्नीस सौ साठ में यहाँ पे निर्माण किया गया था, ठीक है। और ये कहाँ पे है, ये मंदसौर, मंदसौर ज़िले में हमको देखने को मिलता है। गांधी सागर जो है मंदसौर ज़िले में चंबल नदी पर देखने को मिलता है। और मध्य प्रदेश और एमपी और राजस्थान की जो है संयुक्त परियोजना इसको माना जाता है। फिर राणा प्रताप सागर की अगर बात करें तो ये भी एमपी और राजस्थान की जो है संयुक्त परियोजना है। और यह जो है केंद्र मतलब चंबल नदी पर देखने को मिलता है, चूलिया जलप्रपात के पास जो है राजस्थान, मतलब राजस्थान के रावत भाटा यानी चित्तौड़गढ़ में इसको बनाया गया है, ठीक है।
और यहाँ देखिए मध्य प्रदेश और राजस्थान की फिफ्टी फिफ्टी परसेंट यहाँ देखने को मिलती है जो है पार्टनरशिप इसकी। और यहाँ देखिए जवाहर सागर की अगर बात करें, जवाहर सागर यह जो है राजस्थान के कोटा में स्थित है और इसकी क्षमता की अगर बात करें तो नब्बे निन्यानवे मेगावाट इसकी क्षमता है, ठीक है। और मध्य प्रदेश राजस्थान की संयुक्त परियोजना इसको माना जाता है। फिर रानी अवंतीबाई की अगर बात करें, रानी अवंतीबाई को हम बरगी परियोजना के नाम से भी जानते हैं और ये जो है हमको कहाँ देखने मिलेगी, ये जबलपुर में देखने को मिलेगी, ठीक है, मध्य प्रदेश की सांस्कृतिक राजधानी। और इसके अंतर्गत अगर देखें तो 90 मेगावाट की इसकी क्षमता है। फिर मड़ीखेड़ा की अगर बात करें, मड़ीखेड़ा विद्युत केंद्र जो है आपको कहाँ देखने मिलेगा, मध्य प्रदेश के अंतर्गत आपको शिवपुरी जिले में ये देखने को मिलेगा, काली सिंध नदी पर, और इसकी क्षमता 60 मेगावाट है। फिर पेंच न, पेंच जल विद्युत परियोजना की अगर बात करें तो ये छिंदवाड़ा यानी कि छिंदवाड़ा सिवनी जो है दोनों के अंतर्गत ही देखने को मिलेगा, ठीक है। मध्य प्रदेश महाराष्ट्र की संयुक्त परियोजना है और 160 मेगावाट इसकी क्षमता देखने को मिलती है। साथ ही हम देखें तो हमको जो है टोंस, टोंस जल विद्युत परियोजना देखने को मिलती है और ये रीवा के अंतर्गत, यानी रीवा के अंतर्गत जो बीहड़ नदी है, बीहड़ नदी में देखने को मिलता है और इसकी क्षमता आपको 315 मेगावाट देखने को मिलती है। फिर ओंकारेश्वर की अगर बात करें तो ये आपको कहाँ देखने मिलेगी, ये खंडवा में देखने को मिलेगी, खंडवा जिले के मानधाता ग्राम में नर्मदा नदी पर स्थापित है और इसकी क्षमता आपको 520 मेगावाट देखने को मिलेगी। फिर बाणसागर की अगर बात करें तो ये कहाँ देखने मिलेगी, ये सोन नदी में देखने मिलेगी और सतना, शहडोल व रीवा जिलों में स्थापित है ये और 110 मेगावाट इसकी क्षमता है। फिर राजघाट की अगर बात करें तो ये कहाँ पे है, ये बेतवा नदी पर स्थित है। राजघाट जो है बेतवा नदी पर स्थित है और माता टीला बांध यहाँ बनाया गया है और उत्तर प्रदेश मध्य प्रदेश की संयुक्त परियोजना इसको बोला जाता है, ठीक है, और 45 मेगावाट इसकी क्षमता है। फिर इंदिरा सागर की अगर बात करें तो ये कहाँ पे है, ये आपको देखने मिलेगी खंडवा जिले के पुनासा में स्थित है और 1000 मेगावाट इसकी क्षमता है। तो ये बेसिक तौर पर आप यहाँ पे इंडिकेशन देख सकते हैं कौन सी नदी पर है, नदी पूरी यहाँ पे दी गई है, ठीक है। तो आप इनमें जो है इनको दर्शा सकते हैं, जैसे कि बाण सागर परियोजना, राजघाट परियोजना, इंदिरा सागर है, ठीक है, गांधी सागर है, राणा प्रताप, जवाहर सागर, ये सभी आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। अब आगे चलते हैं हम, तो देखो संयुक्त संयुक्त जल विद्युत परियोजना की अगर बात करें तो यहाँ पे आपको देखिए राज्य, यहाँ नाम दिया गया है, राज्य दिया गया और कुल क्षमता दी गई। जैसे गांधी सागर जल विद्युत परियोजना जो है, जल विद्युत केंद्र है, चंबल नदी पर बनाएगा मंदसौर पर, जो कि हमने देख चुके हैं मध्य प्रदेश राजस्थान की संयुक्त परियोजना 115 इसकी मेगावाट है क्षमता, ठीक है। राणा प्रताप सागर जल विद्युत केंद्र चंबल नदी पर कोटा राजस्थान में, तो ये मध्य प्रदेश राजस्थान, इसकी क्षमता आप देख सकते हैं 172। जवाहर सागर जल विद्युत केंद्र चंबल नदी कोटा राजस्थान में, ये भी मध्य प्रदेश राजस्थान की संयुक्त परियोजना। तो तीनों आपको मध्य प्रदेश जो है और राजस्थान की संयुक्त परियोजना देखने को मिलती है, इसकी क्षमता आप देख सकते हैं। पेंच जल विद्युत परियोजना तोतला डो, ये जो है मध्य प्रदेश महाराष्ट्र और 160 इसकी टोटल क्षमता है। इसके अलावा आप देखिए राजघाट जल विद्युत केंद्र जो कि बेतवा नदी पर बनाया गया है, उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश की संयुक्त परियोजना 45 इसकी क्षमता है। बाणसागर, ये आपको तीन राज्यों की संयुक्त परियोजना देखने को मिलेगी, कौन कौन से, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और बिहार, ठीक है। सोन नदी पर है, 425 इसकी क्षमता है।
फिर जल विद्युत गृह की अगर बात करें तो इसकी आप देख सकते हैं रानी अवंतीबाई सागर विद्युत गृह जबलपुर में है, नब्बे मेगावाट इसकी क्षमता है। बाण सागर जो है टोंस नदी, बाण सागर टोंस जल विद्युत गृह ये रीवा में देखने को मिलेगा, तीन सौ पंद्रह इसकी क्षमता है। ओमकारेश्वर जल विद्युत गृह ओमकारेश्वर खंडवा में पाँच सौ बीस इसकी क्षमता है। महेश्वर जल विद्युत गृह ये महेश्वर खरगोन में चार सौ इसकी क्षमता है। ये तो हो गए हमारे कुछ बेसिक यहाँ पे। अब बात कर लेते हैं, देखिए कुछ और आपको देखने को मिलते हैं, यानी कि अगर बात करें हम परमाणु ऊर्जा आधारित विद्युत परियोजनाओं की तो मध्य प्रदेश के मंडला के समीप चोटका में आपको सात सौ सात सौ के दो देखने को मिलेंगे, मतलब सात सौ के जो है दो मेगावाट की जो क्षम परमाणु विद्युत आधारित जो परियोजना है उसकी स्थापना की गई, भारत सरकार की स्वीकृति इसमें प्रदान की गई है। और गैर परंपरागत ऊर्जा के स्रोत की अगर बात करें तो वर्तमान समय में दीर्घकालीन जीवन के लिए बेहतर पर्यावरण और इसके लिए जो है गैर पारंपरिक ऊर्जा स्रोतों के उपयोग तथा दोहन का महत्व यहाँ निरंतर बढ़ रहा है, ठीक है, जिसके अंतर्गत आपको सौर ऊर्जा देखने को मिलेगी, ठीक है, सौर फोटोवोल्टिक ऊर्जा कार्यक्रम देखने को मिलेगा, पवन ऊर्जा, बायोमास है, कुछ संस्था का सुधार भी देखने को मिलेंगे मध्य प्रदेश के अंतर्गत इससे रिलेटेड, यानी कि विद्युत क्षेत्र के प्रभावी प्रबंधन के लिए मध्य प्रदेश राज्य विद्युत मंडल के बहुत मतलब बड़े स्वरूप का पुनर्गठन किया गया है तथा उत्पादन, परपोषण एवं विद्युत वितरण हेतु कंपनी अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन के तहत विद्युत कंपनियों का गठन जुलाई दो हज़ार दो में किया गया था, ठीक है, तो ये भी हमको देखने को मिलेगा। इसके साथ ही हम देख सकते हैं विद्युत की उपलब्धता देखने को मिलती है, सूर्य मित्र स्किल डेवलपमेंट कार्यक्रम इसके अंतर्गत देखने को मिलता है, ठीक है। और साथ ही हम देखें तो हमको जो है फ्लैट रेट योजना भी इसके अंतर्गत देखने को मिलती है, जो कि विद्युत जो है ऊर्जा कार्यक्रम को अपग्रेड या उसको प्रोत्साहित करने के लिए यहाँ पे देखने को मिलती है। कुछ ऊर्जा से संबंधित विभाग है मध्य प्रदेश के अंतर्गत, जैसे कि अगर बात करें Madhya Pradesh power transmission company limited जो है जबलपुर में, और ये जो है कार्य क्षेत्र इसका संपूर्ण मध्य प्रदेश में पावर ट्रांसमिशन का कार्य करती है। दूसरी जो है Madhya Pradesh power management company Jabalpur में, इसका कार्य क्षेत्र जो है पावर ट्रेडिंग कार्य है, जिसके अंतर्गत तीन चीज़ें देखने को मिलती है। एक तो होता है मध्य प्रदेश पूर्व क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी लिमिटेड जबलपुर में, और इसका कार्य क्षेत्र आपको जबलपुर, शहडोल, रीवा और सागर संभाग में देखने को मिलेगा। फिर दूसरी है मध्य प्रदेश मध्य क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी लिमिटेड भोपाल, इसका जो है हेड मतलब मुख्यालय, और ये भोपाल, ग्वालियर, होशंगाबाद एवं चंबल संभाग में देखने को मिले। फिर एक और है मध्य प्रदेश पश्चिम क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी लिमिटेड इंदौर में, तो यहाँ देखिए इंदौर एवं उज्जैन संभाग, तो ये सभी जो है अलग अलग संभाग को यहाँ बांट दिया गया है। और यहाँ पे Madhya Pradesh power management company मतलब जो पूरा विद्युत है उसको प्रबंधन करने के लिए तीन प्रकार के मुख्यालय यहाँ बना दिए गए हैं, जबलपुर, भोपाल, इंदौर। और यहाँ देखें तो इसका काम जो होता है पावर ट्रेडिंग का कार्य होता है। और तीसरी जो है Madhya Pradesh power generating company Jabalpur में, ठीक है, तो ये प्रदेश में विद्युत उत्पादन का कार्य देखती है। तो ये बेसिक सी चीज़ें थी हमने देखे यहाँ पे। अब हम बात कर लेते हैं कुछ क्वेश्चन की। क्वेश्चन मतलब जो प्रश्न है आपके एग्जाम के लिए जो है इंपॉर्टेंट होते हैं, जो एग्जाम में बनते हैं, तो उनको हम यहाँ पे देख लेते हैं।
तो देखिए यहाँ पे आपको पहला जो प्रश्न है वो देखने को मिलता है, मध्य प्रदेश में इंदिरा किसान ज्योति योजना कब लागू की गई? तो ये जो है 1 अप्रैल 2019 को इसका जो है इसको लागू किया गया। और यहाँ देखिए मध्य प्रदेश में 10 हॉर्स पावर तक के जो कृषि उपभोक्ताओं द्वारा देय विद्युत बिल की राशि को आधा करने के लिए करने के उद्देश्य से 7 फरवरी 2019 को मध्य प्रदेश शासन द्वारा इंदिरा किसान ज्योति योजना की स्वीकृति प्रदान की गई और इस योजना को संपूर्ण मध्य प्रदेश में 1 अप्रैल 2019 को लागू किया गया। तो दोनों की स्वीकृति और लागू ये दोनों को याद रखना। फिर आप देखिए यहाँ पे मंद्रा मतलब यहाँ देखिए, हाँ, जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हम देखें तो हमको देखने को मिलेगा इंदिरा गृह ज्योति योजना। पहले किसान ज्योति थी और अब जो है गृह ज्योति, इंदिरा गृह ज्योति योजना कब लागू की गई? तो ये 25 फरवरी 2019 को इसको लागू किया गया। तो यहाँ देख सकते हैं देखिए मध्य प्रदेश में घरेलू विद्युत, ये वो वाली जो किसान वाली थी वो किसान मतलब सिंचाई के वाली थी, है ना, और ये घरेलू है यानी डोमेस्टिक रूप से। तो घरेलू विद्युत उपभोक्ताओं के लिए 7 फरवरी 2019 को मध्य प्रदेश शासन द्वारा इंदिरा गृह ज्योति योजना की स्वीकृति प्रदान की गई और इस योजना को संपूर्ण मध्य प्रदेश में 25 फरवरी 2019 से लागू किया गया। इंदिरा गृह ज्योति योजना के अंतर्गत मध्य प्रदेश में 1000 वाट तक के घरेलू विद्युत उपभोक्ता व गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले जो हितग्राही है उनको 100 यूनिट तक की विद्युत जो है खपत पर आ, क्या देना है, 100 रुपये तक का बिल देना है और इससे अधिक आए तो फिर इंक्रीज होता है, वो उसके अनुसार होता है यूनिट वाइज। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। नवंबर 2018 की स्थिति में मध्य प्रदेश की कुल विद्युत उत्पादन उपलब्ध क्षमता कितनी थी? तो नवंबर 2018 की स्थिति में अगर बात करें तो ये जो है 17,515 मेगावाट यहाँ पे इसकी क्षमता थी मध्य प्रदेश की विद्युत उपलब्ध मतलब जो है विद्युत उपलब्ध क्षमता। ठीक है, और यहाँ हम देख सकते हैं, देखिए ये देखें तो ये आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट आई थी 2018-19, इसके अनुसार माह नवंबर 2018 की स्थिति में प्रदेश में कुल उपलब्ध जो क्षमता थी वो 18,660 मेगावाट थी और इसमें से निजी क्षेत्र से जो प्राप्त ताप विद्युत थी तीन तीन हज़ार तीन सौ संतानवे मेगावाट मेगावाट और अपारंपरिक जो ऊर्जा थी उससे हमको देखने को मिली कितनी, तीन हज़ार पाँच सौ दो मेगावाट। ठीक है, ये चीज़ें भी इसमें सम्मिलित हैं। भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड जिसे भेल के नाम से जाना जाता है, जो कि भोपाल में आपको देखने मिलेगी और हाल ही में मध्य प्रदेश के किस जिले में 500 मेगावाट के थर्मल पावर स्टेशन का यहाँ पर शुभारंभ किया गया है। तो ये ऊर्जा राजधानी है मध्य प्रदेश की सिंगरौली, और सिंगरौली आपको कहाँ देखने मिलेगा, ये आपको मध्य प्रदेश में सिंगरौली इस साइड में देखने को मिलेगा। तो सिंगरौली इसका राइट आंसर है। 500 मेगावाट का थर्मल पावर स्टेशन भेल के द्वारा यहाँ पर शुरू किया गया है। और ये देखिए भेल जो है, भेल ने 8 अगस्त 2015 को मध्य प्रदेश के सिंगरौली जिले में विंध्याचल में 500 मेगावाट के थर्मल पावर स्टेशन का शुभारंभ किया और यह भेल की 500 मेगावाट की सातवीं इकाई है। इसके आरंभ से ही भेल की जो है इस क्षेत्र में कुल 3500 मेगावाट बिजली उत्पादन की क्षमता हो गई है। इसके साथ ही भेल क्या है, तो भेल एक प्रकार का क्या है, जो है केंद्र सरकार की एक इकाई के रूप में ही माना जाता है और इसको बोला जाता है Bharat heavy electricals limited. Full form क्या है, भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड इसका फुल फॉर्म है। और यहाँ देखें तो हमको देखने मिलेगा जो है मतलब जो केंद्र सरकार की इकाई माना जाता है, जो कि इंजीनियरिंग तथा निर्माण क्षेत्र में दिल्ली मतलब दिल्ली स्थित जो विद्युत उपकरण है उसके निर्माण कंपनी है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौंसठ में की गई थी। उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद इसे एक पब्लिक लिमिटेड कंपनी के रूप में परिवर्तित कर दिया गया। इसके बाद देश की सबसे बड़ी ऊर्जा परियोजना जो है कुल कितना निवेश किया गया है, देश की मतलब देश की सबसे बड़ी सौर ऊर्जा परियोजना में कुल कितना निवेश किया गया है, तो ये जो है ग्यारह सौ करोड़ इसका राइट आंसर है, ठीक है। और मध्य प्रदेश के नीमच जिले में ये शुरू की गई है, जो कि मतलब सबसे बड़ी तत्कालीन रूप से सौर ऊर्जा मतलब सबसे बड़ी परियोजना है। ग्यारह सौ करोड़ रुपए का निवेश किया गया है, तीन सौ सत्तर हेक्टेयर भूमि पर स्थापित है। और इस योजना के राज्य शासन के साथ संपन्न एक समझौते के तहत इस संयंत्र की स्थापना वेलस्पन सोलर प्राइवेट लिमिटेड इसके द्वारा की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश विद्युत मंडल की स्थापना कब की गई? तो ये उन्नीस सौ पचास, सन उन्नीस सौ पचास में इसकी स्थापना की गई। और यहाँ देखें तो यहाँ दिसंबर उन्नीस सौ पचास को मध्य प्रदेश विद्युत मंडल का यहाँ गठन किया गया, ठीक है। मतलब यहाँ देखिए विद्युत का जो उत्पादन है सर्वप्रथम उन्नीस सौ पाँच में किया गया था और उन्नीस सौ पचास में इसका गठन किया गया और यह देश का प्रथम विद्युत मंडल है। मध्य प्रदेश विद्युत मंडल का मुख्यालय आपको जबलपुर में देखने को मिलेगा मध्य प्रदेश के अंतर्गत। मध्य प्रदेश की अगर बात करें यहाँ पे, ठीक है, तो मध्य प्रदेश में जो ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना है उसमें कितने मेगावाट विद्युत उत्पादन का लक्ष्य रखा गया है? तो ये राइट आंसर इसका है आठ हज़ार एक सौ चौरासी मेगावाट का इसका जो है लक्ष्य रखा गया है। यहाँ देख सकते हैं मध्य प्रदेश का पहला ताप विद्युत गृह आपको चांदनी देखने को मिलेगा। अब इसके बारे में देख सकते हैं, देखिए केंद्र सरकार के मतलब जो है विद्युत ताप केंद्र की अगर बात करें सन उन्नीस सौ तिरपन में स्थापित प्रदेश का पहला ताप विद्युत केंद्र है जो कि मध्य प्रदेश के बुरहानपुर जिले के नेपानगर में स्थापित है, जो कि नेपानगर जो है कागज मिल को एक प्रकार से विद्युत की आपूर्ति करता है, ठीक है। निम्न ताप विद्युत केंद्रों को उनकी स्थापना स्थलों के हिसाब से यहाँ पे मिलाइए। तो देखिए जो है इसका राइट आंसर क्या होगा, जैसे अगर बात करें यहाँ पे तो अमरकंटक आपको अनूपपुर में देखने को मिलेगा, सतपुड़ा पाथरखेड़ा में देखने को मिलेगा, विंध्याचल आपको बेढ़न में देखने को मिलेगा और पेंच आपको छिंदवाड़ा में। तो राइट आंसर हमारा एक का आ हो गया, ब स और द. तो यहाँ देखिए आ नंबर का हमारा राइट आंसर है ये वाला, ठीक है। इसके बाद यहाँ देखिए निम्न ताप विद्युत केंद्रों में सर्वाधिक जो है सर्वाधिक विद्युत उत्पादन क्षमता किसकी है? तो ये जो है सबसे अधिक यहाँ देखिए सबसे अधिक आपको विंध्याचल की देखने को मिलेगी। विंध्याचल जो कि आपको सिंगरौली के अंतर्गत यहाँ पे देखने को मिलेगा NTPC national thermal power जो कॉरपोरेशन है, और सर्वाधिक विद्युत उत्पादन क्षमता इसकी है। जबकि चांदनी ताप विद्युत केंद्र जो केंद्र है सबसे कम मेगावाट क्षमता वाला केंद्र माना जाता है। गांधी सागर जल विद्युत केंद्र कहाँ पर है? तो ये जो है मंदसौर में है, और मंदसौर कहाँ पर है ये आपको दिख रहा है मध्य प्रदेश में, ठीक है। यहाँ देख सकते हैं गांधी सागर।
115 मेगावाट इसकी उत्पादन क्षमता जो कि हमने देख ली और चंबल नदी पर ये बनाए गए हैं। किस नदी पर विद्युत उत्पादन के लिए तीन बांध बने हैं तथा उसके पानी को बैराज द्वारा राजस्थान और मध्य प्रदेश में सिंचाई के लिए उपयोग किया जाता है? तीन बांध आपको पता है, ठीक है, जैसे एक है गांधी सागर, एक है राणा प्रताप सागर और एक जवाहर सागर। तो ये कहाँ बने हुए हैं? ये है चंबल नदी पर बने हुए हैं। राइट आंसर चंबल नदी, ठीक है। सरदार सरोवर विद्युत उत्पादन जो है उसमें मध्य प्रदेश का कितना हिस्सा है? सरदार सरोवर मतलब गुजरात के अंतर्गत जो बनाई गई है नर्मदा नदी पर, तो इसका जो है संतावन प्रतिशत हिस्सा आ, किसका है? मध्य प्रदेश का हिस्सा है। और यहाँ देखिए गुजरात का सत्ताईस परसेंट देखने को मिलता है, महाराष्ट्र का सोलह परसेंट और कुल जो है चौदह सौ पचास मेगावाट इसकी क्षमता नर्मदा नदी पर बनाया गया है ये गुजरात के अंतर्गत, ठीक है। सतपुड़ा ताप विद्युत केंद्र कहाँ पर है? सतपुड़ा ताप विद्युत केंद्र आपको कहाँ देखने मिलेगा? पाथरखेड़ा बैतूल के अंतर्गत देखने मिलेगा। बैतूल आपको मध्य प्रदेश में देखिए नीचे आप देख सकते हैं, ठीक है। और ये देखिए पाथरखेड़ा जो केंद्र है बैतूल और संजय गांधी जो है बिरसिंहपुर उमरिया में, अमरकंटक आपको अनूपपुर में देखने मिलेगा, विंध्याचल जो है सिंगरौली जिले के बेड़न में रूस की सहायता से निर्मित देखने को मिलेगा। मध्य प्रदेश में गैस आधारित गैस आधारित पहला विद्युत गृह जो है कहाँ स्थापित किया गया? गैस आधारित पहला विद्युत गृह आपको भांडेर में देखने को मिलेगा, ठीक है। और इसके बारे में देखें तो ये जो है दतिया जिले के भांडेर में, दतिया जिला कहाँ पे है? दतिया आपको देखने को मिलेगा, ये आप देखिए मध्य प्रदेश के मैप में दतिया जिला। वर्तमान में मध्य प्रदेश की ऊर्जा राजधानी कही जाती है। तो देखिए पहले तो सीधी हुआ करती थी, परंतु सीधी से जब सिंगरौली को अलग कर दिया गया तो सिंगरौली यहाँ पे मध्य प्रदेश की ऊर्जा राजधानी बन गया, ठीक है, बेड़न के अंतर्गत। तो ये सिंगरौली इसका राइट आंसर है। यहाँ आप मध्य प्रदेश के अंतर्गत लोकेशन ध्यान में रखिए इस चीज़ को। और यहाँ देखिए 4760 मेगावाट की क्षमता वाला विंध्याचल जो ताप विद्युत केंद्र है वो स्थापित किया गया, जिसकी आधारशिला उन्नीस सौ बयासी में इंदिरा गांधी ने रखी थी और यह रूस की सहायता से बनाया गया है, जो कि हमने पहले देख चुके हैं। पूर्व में मध्य प्रदेश की जो ऊर्जा राजधानी है वाला सीधी जिला के स्थान पर अब यह खिताब किसको मिल गया है? तो अभी हमने देखे तो ऊर्जा राजधानी अब सिंगरौली बन गया है, ठीक है। 2008 में सिंगरौली को नया जिला बनाया गया था, ये भी आपको याद रखना है। फिर निम्न में से असंगत यानी कि अलग को छांटिए, अलग को छांटिए मतलब जैसे सबसे पहला तो है चांदनी ताप विद्युत केंद्र जो है उसको तवा क्षेत्र से कोयला मिलता है, बिल्कुल सही है। उसके बाद अगर देखें तो सोहागपुर कोयला क्षेत्र से विंध्याचल ताप जो केंद्र है उसको कोयला मिलता है, तो ये गलत है, ठीक है। फिर उसके बाद सतपुड़ा ताप विद्युत केंद्र को पाथरखेड़ा कोयला क्षेत्र से कोयला मिलता है, बिल्कुल सही है। मतलब उपरोक्त सभी कथन जो है सुसंगत है, ये गलत है। तो मतलब हमारा जो है यहाँ देखिए बा नंबर का हमारा राइट आंसर होगा, क्यों? क्योंकि बा नंबर यहाँ पे सही नहीं है। तो बा नंबर में क्या है देखिए सोहागपुर कोयला क्षेत्र, तो सोहागपुर कोयला क्षेत्र से जो है अमरकंटक ताप विद्युत केंद्र को कोयला आपूर्ति होती है, ना कि यहाँ आप देखिए विंध्याचल को। तो यहाँ पे विंध्याचल की जगह क्या जाएगा, अमरकंटक आ जाएगा। और चांदनी ताप जो केंद्र है उसको तवा क्षेत्र से, सतपुड़ा को पाथरखेड़ा से कोयला मिलता है।
इसके बाद देखिए निम्नलिखित में से केंद्र उनके उत्पादन जो क्षमता है उसके साथ सुमेलित करना है, ठीक है। तो यहाँ देखिए मतलब सुमेलित नहीं करना है, जो यहाँ पे देखिए तीन सही और एक गलत है, तो गलत वाला यहाँ पे चेक करना है। तो देखिए यहाँ पे बाण सागर जो जल विद्युत परियोजना है, परि जो जल विद्युत केंद्र है उसकी क्षमता 435 मेगावाट है, बिल्कुल सही है। महेश्वर जल विद्युत केंद्र की क्षमता 400 है, ये भी बिल्कुल सही है। बरगी जल विद्युत केंद्र की क्षमता जो है निन्यानवे, ये गलत है। राणा प्रताप सागर जल विद्युत केंद्र की जो है क्षमता एक सौ बहत्तर है, बिल्कुल सही। तो हमारा राइट आंसर सा होगा, ठीक है। और यहाँ देख सकते हैं हम, देखिए यहाँ जो बरगी जल विद्युत केंद्र है उसकी जो विद्युत उत्पादन की क्षमता है वो आपको देखने को मिलेगी कितनी, वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी नब्बे मेगावाट, जबकि निन्यानवे मेगावाट क्षमता जो है जवाल जवाहर सागर विद्युत केंद्र कोटा में देखने को मिलेगी, ठीक है। तो यहाँ देखिए बरगी की कितनी देखने को मिलेगी, बरगी की आपको नब्बे देखने को मिलेगी, ना कि निन्यानवे देखने को मिलेगी। रिहंद जल विद्युत योजना जो है निम्न स्थान पर निर्मित है, तो रिहंद कहाँ पे है, पिपरी के अंतर्गत निर्मित है और ये जो है पिपरी में है और यह यूपी और एमपी की संयुक्त परियोजना मानी जाती है। देवलोन स्थान पर बाण सागर योजना पुनासा में, इंदिरा सागर तथा जो है यहाँ देखिए इंदिरा सागर तथा सिवनी में पेंच जल विद्युत केंद्र देखने को मिलता है। उसके बाद ओंकारेश्वर जल विद्युत केंद्र की जो विद्युत उत्पादन क्षमता है वो कितनी है, तो आपको देखने मिलेगा ये 520 मेगावाट इसकी क्षमता देखने मिलेगी, जबकि बाण सागर की आपको 435 जो कि हमने देखे, इंदिरा सागर जल विद्युत केंद्र की उत्पादन क्षमता 1000 देखने को मिलेगी, जो कि हमने देख चुके हैं। मध्य प्रदेश का पहला जो पवन ऊर्जा संयंत्र है, मध्य प्रदेश का पहला ऊर्जा संयंत्र पवन ऊर्जा संयंत्र आपको कहाँ देखने मिलेगा, ये जाम गोदरानी। जाम गोदरानी की अगर बात करें तो ये जो है देवास जिले के अंतर्गत ये देखने को मिलेगा। और प्रदेश में बैतूल व साजापार शाजापुर नए पवन ऊर्जा क्षेत्र यहाँ देखने को मिलेंगे। धार के जादूखेड़ा में भूसी आधारित विद्युत संयंत्र यहाँ लगाया गया है। निम्न परियोजना जो है निजी क्षेत्र को सौंपी गई है, तो यहाँ देखने को मिलेगा ये जो है महेश्वर को यहाँ पे देखने को मिलेगा। और ये देखो महेश्वर जल विद्युत और पेंच ताप विद्युत परियोजना निजी क्षेत्र को सौंपी गई, जबकि तिलवाड़ा और भीमगढ़ में विद्युत परियोजना निर्माणाधीन मानी जाती है। उसके बाद मध्य प्रदेश के ऊर्जा संबंधी तथ्यों में असत्य देखने को मिलेगा, तो क्या असत्य है यहाँ पे देखिए, जैसे पहला अगर देखें तो राज्य में सर्वाधिक पवन चक्कियाँ इंदौर में है, बिल्कुल सही। खरगोन जिले में हाइड्रो पंप यहाँ सर्वाधिक लोकप्रिय है, बिल्कुल सही। सर्वाधिक विद्युत आपूर्ति विंध्याचल ताप विद्युत केंद्र की है, ये गलत है, तो यहाँ ये भी गलत है और ये भी, तो यहाँ सा जो है ये राइट आंसर होगा क्योंकि ये सही नहीं है। तो यहाँ देखिए सबसे बड़ा ताप विद्युत केंद्र विंध्याचल है, लेकिन विद्युत की सर्वाधिक आपूर्ति सतपुड़ा ताप विद्युत केंद्र से होती है, ठीक है। तो यहाँ सर्वाधिक बड़ा है परंतु विद्युत आपूर्ति आपको यहाँ विंध्याचल से नहीं सतपुड़ा से देखने को मिलेगी। उसके बाद मध्य प्रदेश में कितना प्रतिशत विद्युतीकरण हो चुका है, तो यहाँ देखिए ये जो है 97% इसका राइट आंसर होगा। और ये देखिए पचास हज़ार से अधिक गाँवों में विद्युतीकरण हो चुका है और संतानवे प्रतिशत से अधिक ये है और शहरों में शत प्रतिशत विद्युतीकरण यहाँ देखने को मिलता है। मध्य प्रदेश में विद्युत प्रदाय अधिनियम कब लागू किया गया, तो ये देखिए सितंबर 1948 में ये लागू किया गया।
उत्पादन तो 1950 से था, परंतु यहाँ 1945 में स्वतंत्र विद्युत विभाग की स्थापना की गई और 10 सितंबर 1948 को विद्युत प्रदाय अधिनियम यहाँ पर लागू किया गया। मध्य प्रदेश में ऊर्जा विकास निगम की स्थापना कब की गई? तो ये जो है उन्नीस सौ बयासी इसका राइट आंसर है। और यहाँ देखिए गठन जो है मतलब ऊर्जा, मध्य प्रदेश ऊर्जा विकास निगम का गठन जो है कंपनी अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन के अंतर्गत उन्नीस सौ बयासी में किया गया था और जिसका उद्देश्य ऊर्जा के वैकल्पिक स्रोतों का पता लगाना और निगम एक संप्रवर्तक संस्था के रूप में मानी जाती है। ग्रामीण विद्युतीकरण निगम की स्थापना कब की गई? तो ये 1960 में देखने को मिलती है। और यहाँ देखें गाँव के विकास के लिए व पिछड़े व जनजाति क्षेत्रों तक विद्युत पहुँचाने के उद्देश्य से इसकी स्थापना की गई थी। मतलब 1960 में भारत सरकार ने ग्रामीण विद्युतीकरण निगम की स्थापना की थी। गांधी सागर जल विद्युत केंद्र की उत्पादित विद्युत जो है उसमें मध्य प्रदेश का हिस्सा कितना है? तो हम देख सकते हैं यहाँ पे संतावन दशमलव पाँच मेगावाट यहाँ देखने को मिलता है गांधी सागर जल विद्युत की उत्पादन क्षमता। ठीक है, ठीक है। और यहाँ देख सकते हैं, देखिए चंबल नदी पर स्थापित है और गांधी सागर जल विद्युत केंद्र की कुल विद्युत उत्पादन 115 मेगावाट और मध्य प्रदेश का जो हिस्सा है वो संतावन दशमलव पाँच मेगावाट देखने को मिलता है। शेष हिस्सा जो है राजस्थान में, क्योंकि यह संयुक्त परियोजना मानी जाती है। सतपुड़ा सतपुड़ा ताप विद्युत केंद्र जो है किस जिले में स्थापित है? तो ये हम देख सकते हैं बैतूल में हम देखने को मिलेगा। बैतूल आपको ये मध्य प्रदेश के मैप में देखिए, और यहाँ मध्य प्रदेश व राजस्थान की संयुक्त परियोजना है। इस परियोजना को बैतूल के पाथरखेड़ा कोयला क्षेत्र से कोयला की आपूर्ति की जाती है। विंध्याचल ताप विद्युत परियोजना निम्न में से किन दो राज्यों में है? तो विंध्याचल आपको देखने को मिलेगा, ये कहाँ पे है? ये मध्य प्रदेश और गुजरात, यहाँ पे मध्य प्रदेश और गुजरात के अंतर्गत देखने को मिलेगा। ठीक है। और विंध्याचल तापीय विद्युत केंद्र जो है प्रदेश का सबसे बड़ा ताप विद्युत केंद्र है। यह सिंगरौली क्षेत्र में गुजरात की साझेदारी में व मतलब गुजरात की साझेदारी में बांध व तापीय केंद्र यहाँ पे बेड़न नामक स्थान पर स्थापित है। इसकी विद्युत क्षमता की अगर बात करें, विद्युत उत्पादन की क्षमता 4760 मेगावाट देखने को मिलती है। मध्य प्रदेश में जो है सोलर फोटोवोल्टिक प्लांट कहाँ लगाया गया है? तो ये हम देख सकते हैं, देखिए यहाँ पे बैतूल में भी देखने को मिलेगा, होशंगाबाद में भी, झाबुआ में भी, यानी कि उपरोक्त सभी यहाँ राइट आंसर होगा। इसके बाद राज्य विद्युत नियामक आयोग की स्थापना कब की गई? तो ये जो है सन 2000 में देखने को मिलता है। ठीक है, और इसका मुख्यालय आपको भोपाल में देखने को मिलता है। आयोग का जो कार्य है विद्युत का क्रय, वितरण, प्रदाय एवं सेवा की गुणवत्ता और प्रभारों को उपभोक्ता और विद्युत मंडल दोनों के हितों में, हितों के आधार पर निर्धारित करना होता है। मध्य प्रदेश में प्रथम सौर ऊर्जा गांव है। सौर ऊर्जा गांव आपको कहाँ देखने को मिलेगा? कस्तूरबा जो है, कस्तूरबा की अगर बात करें तो ये इंदौर के पास में स्थित है, सौर ऊर्जा आधारित बनाया गया है और इस प्रकार कस्तूरबा ग्राम जो है मध्य प्रदेश में प्रथम सौर ऊर्जा ग्राम देखने को मिलता है। मध्य प्रदेश राजपत्र में सौर ऊर्जा परियोजना नीति किस वर्ष यहाँ प्रकाशित की गई? तो यहाँ देखने को मिलेगा सन 2012 इसका राइट आंसर है।
ठीक है, और यहाँ देखें मध्य प्रदेश राजपत्र में इसको 2012 में, ये देखिए 24 जनवरी 2012 को आयोजित कैबिनेट की बैठक में पवन ऊर्जा पर अनुमोदन जो परियोजना नीति है 2012 को पवन ऊर्जा का उपयोग करके बिजली उत्पादन के लिए परियोजना के कार्यान्वयन के लिए यहाँ पे दिया गया। तो ये था हमारा कंप्लीट रूप से कौन सा मध्य प्रदेश में ऊर्जा या मध्य प्रदेश में विद्युत से रिलेटेड हमने बेसिक चीज़ें जाने और कुछ क्विज हमने देखे। आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है, और जो उत्तर लेखन है और चर्चा परिचर्चा उनको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। मेंस का पूरा कोर्स आपको मिल जाएगा कंप्लीट रूप से प्लेलिस्ट में, तो उसको भी जाकर आप देख सकते हैं, ठीक है। तो आई होप सारी चीज़ें आपको पता यहाँ पे समझ में आई होगी। फिर भी अगर कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स या फिर टेलीग्राम में मुझे बताइए। इसके बाद का टॉपिक हम बाद में देखेंगे।
Unacademy आपके लेकर आया है बहुत ही आकर्षक Free Plan जो कि MPPSC और व्यापम के एग्जाम से संबंधित है। यदि आप Free Plan लेना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे मिलेगा 500 ज़्यादा Free Live classes every week और डाउट क्लियरिंग सेशन भी आपको दिया जा रहा है। वीकली Free Mock Tests यहाँ पे चल रहे हैं, Free Live Quiz यहाँ पे चलती है, बीस हज़ार से ज़्यादा क्वेश्चन यहाँ पे हर सब्जेक्ट को मिलाकर होता है। Daily T twenty free live quiz यहाँ पे चलती है, बीस क्वेश्चन होते हैं, बीस मिनट में आपको इसका आंसर देने होते हैं और आठ पी एम पे ये सीरीज चलती है और साढ़े आठ बजे इसका एनालिसिस कराया जाता है टॉप एजुकेटर्स के द्वारा। इसका फायदा लेने के लिए आपको क्या करना है, इसका फायदा लेने के लिए आपको डाउनलोड करना है सिंपली Unacademy का लर्निंग ऐप। यहाँ पे MPPSC से संबंधित कोर्स यूज कीजिए, MPPSC आप आपका गोल सेलेक्ट कीजिए और यहाँ पे SARKAR10 आपको प्रोमो कोड यूज करना है इस प्लान को अनलॉक करने के लिए। याद रहे SARKAR10 प्रोमो कोड यूज करने के बाद ही आप Free Plan को अनलॉक कर सकते हैं। और यदि आप प्लस बैचेस के साथ जाना चाहते हैं अपनी ऑलराउंड प्रिपरेशन के लिए तो यहाँ पे विभिन्न प्रकार के बैचेस चल रहे हैं। प्रीलिम्स के यहाँ पे अल्टीमेट सिक्सटी डेज का क्रैश कोर्स यहाँ पे चल रहा है, संपूर्ण ज्ञान जो कि यदि आप रिवीजन कर रहे हैं तो इसके लिए आप, आपके लिए आवश्यक है। और यदि आप आ, संकल्प MPPSC 2020 में जुड़ रहे हैं तो इसके लिए आपको डाउट क्लियरिंग सेशन यहाँ पे एक्स्ट्रा मिलेंगे और वीकली बारह सेशन यहाँ पे सब्जेक्ट वाइज लग रहे हैं यदि आप ऑलरेडी रिवीजन कर रहे हैं तो। मेगा बैच स्टार्टिंग सून है यहाँ पे और MPPSC की तैयारी आप शुरू से करना चाहते हैं तो दस महीने का फाउंडेशन बैच यहाँ पे शुरू हो रहा है। यहाँ पर टेस्ट सीरीज वगैरह भी चलेगी। स्वप्न पूर्ति बैच उन लोगों के लिए है जो यहाँ पे 2019 का प्रीलिम्स क्वालिफाई किए हैं और अपने सपनों को साकार करके MPPSC की जो मुख्य परीक्षा है उसमें उत्तीर्ण होना चाहते हैं। इसमें साथ ही साथ आपको उत्तर लेखन का अभ्यास कराया जाएगा। टॉप एजुकेटर्स के द्वारा आप इन इन टॉप एजुकेटर द्वारा आप यहाँ पढ़ सकते हैं, आप देख सकते हैं। और इस सब्सक्रिप्शन को प्राप्त करने के लिए आपको Unacademy के लर्निंग ऐप में जाकर MPPSC ऑप्शन संबंधित गोल में प्लस कोर्स में जाना है और यहाँ पे गेट सब्सक्रिप्शन ऑप्शन में क्लिक करके आपको इस प्रकार की विंडो यहाँ पे दिखेगी और आप यहाँ पे अपने अनुसार यहाँ पे जो प्लान है वो ले सकते हैं। और याद रहे SARKAR10 प्रोमो कोड यूज़ करने के पर आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। और देर किस बात की, download Unacademy app now to let's crack MP and Vyapam exams.